नमश्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रही हैं बोल्सकाई अगर आप सिर्फ वजन खटाने के लिए ड्राय फ्रूट्स का सेविन करना चाहते हैं तो हर दिन नियमित मात्रा में नियमित समय पर इने खाएं इससे बोडी का एक रूटीन बनेगा साधी साथ ड्राय फ्रूट्स को उसके सही तरीके से खाना चाहिए स्वास के लिहाज से पिस्ता बहुत फाइदिमन है अब तक लोग ये समझते थे कि पिस्ता खाने से मुटापा बढ़ जाता है लेकिन हमीशा ऐसा नहीं होता पिस्ता कैलरी मुक्त होता है जो कोलेस्टरॉल को नियंतरत करता है पिस्ता खाने से शरीर का वजन कम होता है और कमजोरी भी नहीं आती पिस्ता में स्वास्त वर्ध गुड होते हैं जिसे शरीर फिट रहता है इसलिए अपने डाइट प्लान चार्ट में पिस्ता को जगा अवश्य दें पिस्ता में मागनीशियम, कॉपर, रेशा, फॉस्फोरस और विटामिन भी होता है अनिसूखे मेवी के अपेक्षा पिस्ता में कैलोरी की मातरा तथा साचुरेटेट फार्ट कम होता है साथ ये कॉलेस्टरॉल फ्री भी होता है अधिक मोनो साचुरेटेट फार्ट होने के कारण ये रख्थ के कॉलेस्टरॉल लेवल को कम करता है ड्राइफ रूट में भरपूर मातरा में कार्बो हाइडरेट और शुगर होती है जिन लोगों को हर समय कुछ न कुछ खाने की आदत होती है वो हर दिन पिस्टा का सेवन करें इससे उनकी हर समय छुट-पुट खाने की आदत छुट जाएगी पिस्टा खाने के बाद काफी देर भूख नहीं लगती वज़ा ये है कि इसे पशने में वक्त लगता है इस तरीके से वजन भी नियंद्रत हो जाएगा अगर ड्राइफ रूट्स को आप भरपूर मात्रा में खाएं तो वजन का बढ़ना स्वभाविक है लेगिन अगर इसे सही मात्रा में खाया जाए तो वजन बढ़ने की बजाए मिल्टेन रहता है इस वीडियो में फिल हाल इतना ही लाइफ स्टाइल से जुड़ी ऐसी ही अपडेट्स के लिए देखते रहे बोल सकाए